राम किन्न चाहे सोई होई, करे अन्यथा अस नहीं कोई। इस पे ध्यान देना तो राम कहाँ है? तो आप खुद बोलेंगे, तुझ में राम, मुझमें राम, रोम रोम में राम रे। है या नहीं? कि तुझ में राम, मुझमें राम, रोम रोम में राम रे। तो जो तुझ में राम बैठा है, वही डिसीज़न देता है। जो भीतर बैठा हुआ है ना राम, जो खुद सोचने की शक्ति है, वही राम ही भाग्य बनाते हैं, लेकिन बाहर बैठे हुए राम नहीं, भीतर बैठे हुए राम। हम मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता आप है। कैसे? भीतर बैठा जो राम है, कहते ईच सोल पोटेंशियली डिवाइन, ईश्वर अंश जीव विनाशी, हर आदमी दिव्य है, जो परमात्मा है उसी का अंश स्वरूप आत्मा है। तो बाहर बैठा हुआ परमात्मा कोई आपका भाग्य नहीं बना रहा है, भीतर बैठा हुआ परमात्मा भाग्य बना रहा है। तो भीतर के परमात्मा को दिशा कौन देगा? वो खुद ही परमात्मा, मतलब आप स्वयं। दूसरे पे थोपेंगे कि नहीं, कोई कर देता, कोई सहयोग नहीं किया, उसने हमारी बुराई कर दी, उसने निंदा कर दी, उसने टांग अड़ा दिया, इसलिए हमारा खराब हो गया बिजनेस, हमारा काम बिगड़ दिया। कोई यहाँ पे किसी को कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। हम स्वयं हर चीज के लिए जिम्मेवार हैं। हमारी सोच, हमारी सोच ही हमारी अपने परिस्थितियों की सृष्टि करती है, और वही विश्वास हमारा अपने सोचों पे नए भाग्य का निर्माण करता है। ये प्रकृति लोग कहते हैं परमात्मा करता है, नाम अलग-अलग है, कोई उसे ईश्वर कहता है, कोई अल्लाह कहता है, कोई भगवान कहता है, कोई नेचर कहता है, कोई प्रकृति कहती है। और कई लोगों ने तो कहा कि अलादीन के चिराग की तरह ये प्रकृति है, अलादीन के चिराग की तरह ये नेचर है जिसमें एक जिन्न प्रकट होता है। अब उस भाषा में जिन्न का, हमारी भाषा में परमात्मा कहिए कि ईश्वर सब करता है। तो ईश्वर कहाँ कण कण में व्याप्त है। पूरी नेचर, पूरी प्रकृति, आप और हम, अंदर और बाहर हर जगह परमात्मा ही परमात्मा है, और वही सब कुछ कर रहा है। तो वो बाहर बैठ के नहीं कर रहा, अंदर बैठ के भी कर रहा है। तो चिराग के जिन्न को जब चिराग को घिसते हैं तो एक जिन्न प्रकट करता होता है और कहता है, क्या हुक्म है मेरे आका, मेरे मालिक, आपको क्या चाहिए? तो हमने मान्यताएँ बना ली है, पूजा पाठ धर्म के अंदर भी ऐसी गलत मान्यताएँ हैं जिसके कारण हम दुखी होते हैं, गरीब होते हैं, परेशान होते हैं और कहते हैं भगवान हमारे साथ ऐसा क्यों करता है कि हमेशा हम ही टारगेट होते, पड़ोसी तो सुखी हो जा रहा, सभी लोग सफल होते जा रहा, हम ही मरते जा रहे हैं।
हमने सोच लिया है कि थोड़ी देर के लिए नहा के, अगरबत्ती जला के, मंदिर में जाके हम बोलेंगे भगवान से दो मिनट के लिए, भगवान मेरा काम कर देना, तो वो सुनेगा। कैसे नादान है कि एक तरफ तो हम कहते हैं कि ईश्वर सर्वव्यापी है और एक तरफ ये मान के बैठते हैं कि मंदिर में ही वो सुनेगा, बाहर नहीं सुन रहा। 24 घंटे जो हम बोल रहे हैं उसको वो नहीं सुन रहा है क्या? जो हम प्लान करके जाते हैं कि अब हम जाएंगे सिद्धि विनायक और वहीं पे जाके बोलेंगे लड्डू लेके, तो वो सुनेगा। और घर में जो हम बोल रहे थे वो नहीं सुन रहा था, क्योंकि वहां भगवान था ही नहीं। और ईश्वर सर्वव्यापी है, हर जगह रहता है, ये हम मानते हैं। ये कैसी हमारी मान्यता है कि हम बोलते हैं जाएंगे महालक्ष्मी, वहां पे वो सुनेंगी, यहां पे नहीं सुनेंगी। लेकिन समस्या यह है कि वो 24 घंटे सुनती है। सिद्धि विनायक 24 घंटे सुन रहे हैं, ईश्वर 24 घंटे सुन रहा है। और हम 5 मिनट के बोले हुए चीज को मान लेते। हमने बोला था भगवान आपने नहीं किया, वो बोलता है भाई हमको तो पूरे लिस्ट तुम्हारी जो है उसको पूरा करना है ना, तो 24 घंटे में तुमने जो लिस्ट दिया है वो बहुत लंबी है और मैंने सब पूरा कर दिया, मैंने सब पूरा कर दिया। तो बोले ये तो मांगा नहीं था। तो मांगना तुम किसको समझते हो? ईंटे पत्थर के दीवारों के बीच में जो तुम्हारी आस्था है वो भी है, वहां भी मैं हूं, ऐसा नहीं कि वहां नहीं हूं, लेकिन वहीं पे जाके बोलते हो वही तुम्हारा मांगा हुआ है। हमारे लिए तो जहां भी तुम हो वहीं मैं सुन लेता हूं और उसे भी नोट कर लेता हूं कि ये भी तुम्हारा डिमांड है और मैं अपने बच्चे की हर बात का ख्याल रखूंगा, जो मांगो मैं दूंगा। अब उसमें तुम्हारा भला है कि बुरा, ये डिसीजन लेना तुम्हारा काम है। ये डिसीजन आपका है कि आप क्या मांगते हैं, लेकिन मुझे तो सब पूरा करना है। परमात्मा अर्थात ये सृष्टि या ईश्वर, वो कहता है कि जो मांगो मैं दे दूंगा। ये जिन ये कहता है कि क्या हुक्म है मेरे आका। तो हम सोचते हैं कि सोचेंगे कि इसको हुक्म देना है, वो सोचेंगे, लेकिन वो हर क्षण पूछता है कि क्या हुक्म है। तो हर क्षण हम क्या सोचेंगे? 24 घंटे हम सोचते रहेंगे कि अब इसको क्या हुक्म दे। तो ऑटोमेटिक सिस्टम में वो मान लेता है कि जो बॉस सोच रहे हैं वही हुक्म है। तो हम 24 घंटे क्या सोचते हैं? कभी सोचते हैं कर्जा बहुत हो गया है, कभी सोचते हैं दुनिया बहुत खराब है, कभी सोचते हैं राजनेता लोग गड़बड़ है, कभी सोचते हैं विश्व में शांति हो ही नहीं सकती, कभी सोचते हैं हमारा पड़ोसी बहुत बेकार है, कभी सोचते हैं हमारा भाई ठीक नहीं है, इसने हमको एक दिन सता दिया। तो जो हम सोचते हैं उसी को, अच्छा आपको भाई ठीक नहीं ऐसा सोचना बहुत अच्छा लगता है, तो बॉस लीजिए आपका भाई खराब, आपसे दुश्मनी करवा देते हैं। ठीक है, जो हम सोचते हैं वो हमारे डिमांड मान लिया जाता है और उसे ही पूरा किया जाता है।
प्रकृति ईश्वर है, प्रकृति हर क्षण उसे पूरा कर रही है, इसलिए अपनी सोच पर थोड़ी सावधानी बरती है। और हम जैसे पूजा करने जाते हैं, मांगते हैं कि हे भगवान मुकदमा हार गए तीन बार, इस बार देख लीजिएगा। जितने बार जिसको रिपीट करते हैं और भावनाएं वैसी होती है, ईश्वर वही पूरा करता है। मुकदमा हारने वाले हैं आप। आप कहते बच्चा दो बार फेल हो गया था, हे भगवान देख लेना इस बार कहीं फेल ना हो जाए, वो फेल होने की दावत आपने दे दी। बहुत कर्जा हो गया है प्रभु क्या करें, कर्जे में डूबे जा रहे हैं, अब तो सहा नहीं जाता है, प्रभु देख लीजिए। बोले अच्छा कर्जा इसको बहुत पसंद है और कर्जा। इसलिए कभी भी भारतीय ऋषियों ने प्राचीन काल में, बाद में कैसे इन लोगों ने इस टाइप की प्रेयर बना दिया कि कामी कुटिल खलकामी, हम बहुत दीन दुखी दरिद्र हैं, हे भगवान जो सोचोगे वही हो जाओगे। हमारे ऋषि तो ये कहते थे कि विश्वास करो कि तुम परमात्मा के अंश हो, शाश्वत हो, सनातन हो, दिव्य हो, ऊर्जावान हो, अनंत शक्तियों के मालिक हो और दुनिया में आदेश देकर पाने के लिए आए हो। सारी सृष्टि तुम्हारे इशारे पे चलने के लिए बनी है, तुम यहाँ पे दरिद्र बन के जीने के लिए नहीं हो। पता नहीं किसने ये प्रेयर बना दिया कि हे प्रभु हम कुटिल खल कामी, जबकि ऋषियों ने यह भी लिखा था रूपम देही जयम देही, हे प्रभु रूप दीजिए, सौंदर्य दीजिए, वैभव दीजिए। और ये भी हमारे ऋषियों ने, आप नाम जप की महिमा समझ लीजिए। राम राम क्यों जपते हैं, कृष्ण कृष्ण क्यों जपते हैं, क्या ये पोंगापंथी है? कई लोग बात अरे तो पोंगापंथी है, भगवान के नाम में लगे हुए हैं, झोली लिए घूम रहे हैं इस्कॉन वाले, हैं, कहेंगे या नहीं? लेकिन नहीं, ये क्वांटम फिजिक्स का रूल है, law of attraction. Ram Ram बोलोगे बार बार तो राम को अट्रैक्ट कर ही लोगे एक दिन। कृष्ण कृष्ण बोलोगे तो एक दिन कृष्ण अट्रैक्ट हो ही जाएंगे, उनको प्रकट होना ही पड़ेगा। और हमारे ऋषियों ने कहा भी आगे बात बताने वाले हैं, लेकिन इधर आगे आए मुद्दा कि धन चाहोगे तो धन मिलेगा, वैभव चाहोगे तो वैभव मिलेगा, दुख चाहोगे तो दुख मिलेगा, सुख चाहोगे तो सुख मिलेगा, सफलता चाहोगे तो सफलता मिलेगी, असफलता चाहोगे तो सफलता मिलेगी। तो संसार में इन चीजों को चाहने से ये मिल जाती है, तो क्यों नहीं परमात्मा को ही चाह लेते हो? तो परमात्मा को चाहोगे परमात्मा मिलेगा। तो उन्होंने क्या कहा, अहम ब्रह्मास्मि, आप बोलो मैं ही ब्रह्म हूं। आप बोलोगे मैं दरिद्र तो दरिद्रता आ जाती है। बोलते हो मैं कर्जे में दबा हुआ तो कर्जे में दब जाते हो। आप बोलते हो मैं दीनहीन असफल तो असफल हो जाते हो। आप बोलते हो मैं वैभववान पैसे वाला हूं, मनोबल बढ़ा हुआ है, दुनिया में शासन करने के लिए आया हूं, ईश्वर का राजकुमार हूं, तो वो मिल जाता है। तो क्यों नहीं कहते अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूं। सदियों पहले वैदिक काल में ऋषियों ने रिसर्च किया, यह है क्वांटम फिजिक्स। अहम ब्रह्मास्मि सो अहम, जो ब्रह्म है वही मैं हूं, सच्चिदानंदो अहम, सच्चित आनंद जो है वही मैं हूं, अयम आत्मा ब्रह्म तत्वमसि।
लोग पढ़ेंगे तो कहेंगे अरे क्या है साधु लोग, तत्वमसि अयम आत्मा ब्रह्म, ये साइंस है। आज साइंस जिसको खोज रहा है वो सदियों से उसको लोग जीते रहे। जोसेफ मर्फी ने एक पुस्तक लिखी, the power of subconscious mind. वो कहते हैं यूँ तो भारतीय संस्कृति कहती है कि मन तो एक ही होता है, नाम अलग-अलग उसको आप दे सकते हैं कि conscious mind, subconscious mind, unconscious mind, super conscious mind, चेतन, अचेतन, अवचेतन, सुपर चेतन। तो मर्फी ने दो ही कहा कि आप इसे दो लेवल मान लें कि नीचे वाला लेयर और ऊपर वाला, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव, सबकॉन्शियस और कॉन्शियस। तो इन दोनों की भूमिका क्या है, कैसे विचार काम करते हैं और कैसे कर्म में परिणित होते हैं, इस पे उन्होंने बड़ा काम किया।